नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत थे आपके अपने चनल सक्सेट प्लेस में इस वीडियों में हम बात करेंगे भी वेप के बारे में भी वेप होता है भी वेटेड एबरेज प्राइस यह होता है हमारा जो आप टाइम परियर सेलेक्ट की हैं 15 मिनट 15 मिनट में हर एक मिनट हर एक सगेट पर कितना वॉल्यूम ट्रेड हुआ टोटल मिल आ करके और फिर उसमें हम प्राइस को कल्कुलेट करते हैं वॉल्यूम के अनुसार मतला वॉल्यूम हर सकेंड का वॉल्यूम लेंगे और उसमें जो प्राइस जिस एवरिज प्राइस पर वो मतल apply price निकाल लेंगे फिर उसको total volume से divide कर देंगे 15 minute के तो वो हो जाएगा 15 minute का भी बैप तो इसके long term calculation में नहीं जाएगे यह बहुत ही simple है जैसे अलग-अलग 6 group है 6 group का आपको पूछा जाए कि average iu निकालेंगे पहले आप एक group का अलग निकालेंगे फिर दूसरे group का फिर सारे group का average iu को जोडेंगे और number of group कितना है उस number of group से divide करेंगे तो आपका average पूरा group का निकल जाएगा iu कितनी है age कितनी है तो वही है आपका 15 मिनट तो 15 मिनट में हर एक second पे यहाँ पर होता है buy sell तो हर second पे जो price हो गया volume हो गया उसको multiply करेंगे तो एक मिनट करिक लेगा फिर, एक मिनट पर सारा जो price जिस पर trade हुआ है volume से multiply करेंगे फिर 15 minute 15 minute के volume से divide करेंगे तो जा करके हमारा 15 minute का volume better average price होगा तो यह सारा चीज software calculate कर देता है और हम यहाँ पर दे देता है जो के हम easily यहाँ पर use कर पाते हैं तो बस आपको simple जो 10th class का aesthetics है उसी को use करके calculate होता है, बिल्कुल simple mathematics है कोई इसमें मतलब कठनाई वाली बाती नहीं तो आपको use करने सीखना है यह हमारा जो आज का day है उसका जो price buy sale हुआ है उसका average यह value है average value से नीचे जा रहा है मतलब market तो आपको क्या करना है sale करना है, अगर इसके ऊपर जा रहा है जो average buy sale price है तो आपको क्या करना है वहाँ पर buy करना है नीचे जा रहा है तो sell करना है उपर जा रहा है तो buy करना है यह भीवेप जो है इंट्राडे का एक बड़ मास्तर है देखिए यहाँ पर यह थोड़ा सा deviation है तो थोड़ा सा deviation है आपको नहीं देखना है तो वही थोड़ा सा ऊपर और फोड़ा सा नीचे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है थोड़ा सा मातर उपर गया जादा तर टाइम देखे कहां पर बैंक-निटि से ही सारा चीज बनता है तो price section आपको सबसे पहले confirm कर देता है कि market का trend क्या होगा उसको confirm करते हैं volume से moving average यह 9 का moving average यह इसका use करते हैं हम जैसे आपको profit book करना है तो short time frame जैसे 5 minute लगाएंगे तुस पर profit booking यह 9 moving average इसली दिखा आपको profit book करना है अगर trade आपके favor में गया तो volume weighted average price का आप यूज करते हैं जो कि intraday का बिलकुल बिलकुल बढ़मास्तर है यह बताता है कि market का trend किया है अगर इसी को बार बार cross उपर नीचे उपर नीचे करता है मतलब market जो आज volatile है solid wage है मतलब बड़ा बड़ा candle बनाता है volatile है volatile होने के साथ side wage हो जाएगा जब इसी के उपर नीचे trade करेगा तो भीवेप जो है आप जब लगाएंगे तो भीवेप बहतर काम करेगा जब आप जहें एक घंटे या दो घंटे trade हो जाता है उसके बाद जो भीवेप के अनुसार आपको मिलेगा जो trade मिलेगा वो काफी solid होता है क्योंकि आज जब एक दो घंटे आप market को देखते हैं किस price पर वो buy sell हो रहा है वो भीवेप बता दीता हमें अब उसके उपर जाता है price तो मतलब market जो अब ट्रेंड में जाने वाला है अगर उसके नीचे price बार-बार जा रहा है मतलब market में आज downtrend है तो simply भीवेप से आप पता कर सकते हैं कि market का trend आज क्या है और भीवेप से आप trend पता कर सकते हैं दूसरा आपको जो है कब buy करना है किस level पर profit book करना है यह आप जो है किसी और indicator से प्रालग सकते हैं यह price action से सारे जो indicator है वो बने है किसे price action से ही तो price action ही सबसे fundamental चीज है अगर price action को आप समझ लेते हैं किस प्रकास मतलब price movement करा है कब support तोड़ेगा तो नीचे आएगा price कौन सा rational देख करेगा तो एक बड़ा momentum ऊपर की और आ सकती है इन सारी चीजों को अगर आप सेख लेते हैं तो काफी पहतिन होगा साथे साथ price जो ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है उसमें कितना stint है मतलब कितना वो गती से नीचे जा सकता है कितनी तेजी से कितनी stint के साथ वो बताता है हमारे RSI bersi rsi भी बबना है किसंगे प्रैस से हर चीजंग बना है vbap विबब बना है प्राइरज मुविग एवरेज भी बना है प्रैस से तरह मुविंग एवरेज नर्जिए सेम्पल मुविंग एवरेज सेमपल के क्लास के मैथवनटिक को लगा जीसे हैं और rehearsal इंट्राडे के लिए best है और जो simple moving average होता है वो आप positional trading, swing trading के लिए लगाएं, long term के लिए बिलकुल बहतरिन है लेकिंट्राडे के लिए exponential moving average ज़्यादा एकुलेट होता है क्योंकि यह जो अभी current trading होता है उसका सबसे best representation देता है exponential moving average तो यहां पर हम बात करें थे वीवेब का एक्समेंगों ऑफरेज की बात किसी और में डीटेल में करेंगे तो वीवेब का आपने असानी समझ रहा है कि इसके कैलकुलेशन से हमें कुछ खास मतलब नहीं कैसे कैलकुलेट हुआ है जटिल जितना बनाएंगे उतना मतलब आपको कठिन लगेगा simple समझे ये volume के साथ average price है volume के साथ मतलब किस price पर ज़्यादा volume के साथ trade हुआ मतलब ज़्यादा volume आ रहा है तो किस price पर आ रहा है तो volume के साथ ये average price है जो कि simple आप 10th class के statics को use करते हैं तो इसके calculation पीछे जाना है थोड़ा सा समझना है कि आज का volume के साथ जो average price पर trade हो रहा है मतलब उसमें volume भी आ गया मतलब किस price पर ज़्यादा volume के साथ trade हो रहा है अगर नीचे जा रहा है मतलब जो price है वो नीचे जा रहा है सासत volume भी वहाँ पर बहर रहा है नीचे के price पर तो ये अगर आपका intraday में आप यूज करते हैं भी वेप को अगर आपके price जैसे नीचे आ रहा है उसके साथ भी वेप भी नीचे आ रहा है देखते हैं यहाँ अगर अगर देखिए देखे ऊपर का यह र nutसर हे आप अफो और यह यह करता है तो नीचे और ज्यादा जाएगा अगर ब्रेंग, आपको निकलने कर सकते जिए अपना इस्टा प्लस का बिएप पर चौना हो जाएगा तो का प्रोफिट पाइट लीट जिए, लेकिन भीवेब को लगाने के लिए आपको थोड़ा सा मार्केट में ट्रेडिंग होने देना होगा कुछ दिन जैसे मार्केट ओपेन होता है तो ऐसे मत जब किजेगा थोड़ा दे ट्रेड होने के बाद एक घंटे दो घंटे तब आप भीवेब को काफी सॉलिड तरीके से यूज कर सकते हैं अउसे तरह आप किसी भी इससे को ले लेते हैं आप रेलाइंस में भी लगा सकते हैं कि क्या को अब आपको त्रेड फीवेब कर नहीं है सब्सक्राइब करना है तो फिर से आप इसमें ट्रेड ले सकते हैं, तो अच्छा खासा आपको profit मिलेगा, अगर किसी दिन आप wrong हो जाते हैं, तो यहाँ आप भीवेप अपना stop loss रखेंगे, तो एक छोटा सा stop loss आपका hit होगा, तो काफी solid strategy है, भीवेप जो होगा, आपका stop loss छोटा हो जाएगा, कोई भी technical indicator बना है, तो वो price action से ही बना है, तो price action को learn करते हैं, price action को सेखने का एक ही तरीका है, कि daily आप चार्ट को देखे, daily price action का जो trend है, जो support और resistance है, उसको draw करने सीखे, धीरे धीरे आप सीख जाएगे, कि किस तरह से हम price action के माध्यम से trend को find करते हैं, और जब trend line कोई break होत है, कौन सा important support relation देख होता है, तो एक बराब moment देखने मिलता है, किसी भी stock में, और किसी भी index में, चाहिए nifty हो, या bank nifty हो, उमीद करते हैं, ये video आपके लिए काफी helpful लगा होगा, तो video like और share ज़रूर कीजएगा, और भी आने वाले समय में indicator बताएंगे, बहुत सारी indicator है, जिसमें से कम से कम तो, आपको जो top indicators हैं, जो 5 से 10 indicators, जो top class के indicator हैं, उसके बारे में बताएंगे, जिससे आपका trading काफी आसान होगा, और थोड़ा सा losses आपके कम होगे, पहले मैंने भी काफी side losses की हैं, जो कि अब हमारे काफी कम losses होते हैं, और profit अच्छागासा होता है, आपन stock market में, अपना trading और demand account open नहीं किया है, तो आप जिरोधा के साथ open करते हैं, angel broking के साथ करते हैं, अगर आपको trading करना है, तो angel broking सबसे बहतरी प्लेटपॉम है, काफी अच्छा margin देता है, आप हमारे link से angel broking अपना account open कर सकते हैं, साथ जिरोधा में चाहिए, तो आप उसमें क लगेगा